नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। दोस्तों, आज की इस क्लास में आरपीएससी स्कूल लेक्चरर के लिए जो लिटरेरी फॉर्म्स टॉपिक है हमारे, उसमें सेकंड टॉपिक है हमारा Sonnet. Sonnet की बात करने वाले हैं। एकदम शॉर्ट वीडियो है और बहुत अच्छी जानकारी होगी इसमें आपके लिए। Sonnet होता क्या है? Sonnet के लिए हम यहाँ पर देखते हैं कि ए पोएम ऑफ 14 लाइंस, एक 14 लाइनों की कोई कविता होती है उसको हम बोलते हैं Sonnet. 14 लाइनों की कोई भी कविता होती है उसको Sonnet बोलते हैं। और सेकंड लाइन में हम कहते हैं कि the idea has to be introduced, developed and concluded within the limited 14 lines. इस कविता में क्या होता है कि जो आइडिया होता है वो इंट्रोड्यूस किया जाता है, आइडिया से परिचित किया जाता है, उसका डेवलप किया जाता है और उसका लास्ट पे कंक्लूजन किया जाता है। सिर्फ 14 लाइनों के अंदर ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। उसके बाद हम बात करते हैं इसके काइंड्स की। तो इसके प्रकार जो होते हैं दो होते हैं, एक तो petrarchan sonnet होता है और petrarchan sonnet को हम इटालियन Sonnet भी कहते हैं। पेट्रार्क नाम के एक पोइट ने इसकी खोज की थी, इसलिए इसको petrarchan sonnet कहा जाता है और ये इटली के थे इसलिए इसको इटालियन Sonnet भी कहा जाता है। shakespearean sonnet भी कहा जाता है दूसरे को, और ये shakespearean sonnet को हम इंग्लिश Sonnet भी कहते हैं। तो कुल मिलाकर सेनेट, अ, Sonnet दो टाइप के होते हैं, एक तो petrarchan sonnet होते हैं, petrarchan sonnet को ही हम, अ, इटालियन Sonnet भी कहते हैं, और दूसरे हमारे shakespearean sonnet होते हैं, shakespearean sonnet को हम इंग्लिश Sonnet भी कहते हैं। अब क्या फ़र्क होता है petrarchan sonnet और shakespearean sonnet या इटालियन Sonnet और इंग्लिश Sonnet में? तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर रहे हैं petrarchan sonnet की। petrarchan sonnet जो होता है इसके दो पार्ट होते हैं, दो मेन पार्ट होते हैं, एक तो ऑक्टेव होता है और एक सेस्टेट होता है। ऑक्टेव में शुरुआत में 8 लाइनें होती हैं और जो, अ, पोइम का दूसरा पार्ट होता है उसको सेस्टेट कहते हैं, इसमें 6 लाइनें होती हैं और दोनों को मिला दिया जाए तो ये लाइनें 14 होती हैं। तो petrarchan sonnet के कितने पार्ट होते हैं? petrarchan sonnet के दो पार्ट होते हैं, ऑक्टेव और सेस्टेट। ऑक्टेव में 8 लाइनें होती हैं और सेस्टेट में 6 लाइनें होती हैं। और जो ये दूसरा Sonnet होता है shakespearean sonnet, इसके 3 पार्ट होते हैं, इसमें 3 स्टांजा होते हैं, ये कह सकते हैं इट हैज़ 3 स्टांजा, यानी कि 3 पैराग्राफ होते हैं, इसमें 3 पैरा होते हैं और प्रत्येक पैरा में 4 लाइंस होती हैं, ईच एंड कंक्लूडिंग कपलेट, और एक लास्ट में एक निष्कर्ष के रूप में एक कपलेट होता है जिसको कपलेट को हिंदी में अपन कहते हैं दोहा, एक लास्ट में दोहा होता है, यानी कि जो ये कह रहा है it has 3 stanza 4 lines, 4 4 4 line के 3 स्टांजा होते हैं, तो ये लाइनें कितनी होगी 12, और लास्ट में एक कपलेट होता है, कपलेट जो होता है वो 2 लाइनों का होता है। तो इस तरह से मिलाकर ये 14 लाइनों की पोएम होती है, जहां petrarchan sonnet में दो मेन पार्ट होते हैं, ऑक्टेव और सेस्टेट। शुरुआत की 8 लाइनें ऑक्टेव और पीछे की 6 लाइनें सेस्टेट कहलाती हैं।
उसी प्रकार सेक्स जो shakespearean sonnet है या जो इंग्लिश sonnet है, इंग्लिश sonnet के थ्री स्टांजा होते हैं। कितने स्टांजा होते हैं? थ्री। और प्रत्येक स्टांजा में कितने लाइन होती हैं? फोर। फोर फोर लाइन के तीन स्टांजा होते हैं। लास्ट में एक कॉन्क्लूड कपलेट होता है। और जो इसका मीटर होता है वो आयम्बिक पेंटामीटर होता है। आयम्बिक पेंटामीटर के ऊपर अपने एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। आयम्बिक पेंटामीटर जो होता है ये इसके बारे में भी हमें जानना है, क्योंकि जो स्कूल लेक्चरर में हमारे को आठ पोइम्स पढ़नी है, वहाँ पर भी पोइट लोगों ने अलग अलग पोइम में आयम्बिक पेंटामीटर का यूज़ किया है। एक तरीका का पैमाना होता है, इसके ऊपर अपन सेपरेट में वीडियो में जानेंगे कि क्या होता है। तो इसमें जो shakespearean sonnet होता है इसमें आयम्बिक पेंटामीटर का भी यूज़ किया जाता है। यहाँ पर दो तीन बातें और हैं जो आपको जाननी चाहिए कि सोनेट्स सोनेट्स जो थी वो मिल्टन ने लिखे थे। ये sonnet, इनका एक sonnet था सोनेट्स नाम से, और सेम नाम से ही विलियम शेक्सपियर ने भी लिखा था। सोनेट्स नाम का sonnet मिल्टन ने भी लिखा था और शेक्सपियर ने भी लिखा था। और जो विलियम शेक्सपियर ने जो लिखा था सोनेट्स नाम का sonnet, ये किसी डार्क लेडी को एड्रेस करते हुए लिखा था। और एक चीज़ और याद रखनी है दोस्तों कि कंपोज्ड अपॉन वेस्ट वेस्टमिंस्टर ब्रिज, ये भी एक sonnet था और ये sonnet लिखा गया था विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा। तो ये कुछ छोटी सी जानकारी थी sonnet के संबंध में। छोटा वीडियो भले ही छोटा है लेकिन इसमें sonnet की संपूर्ण जानकारी है और ये आपके स्कूल लेक्चरर के लिए, एग्जाम के लिए, डीएसएसबी के लिए, केवीएस के लिए, एनवीएस के लिए, अगर आप इंग्लिश के टीचर बनने के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके दोस्तों बहुत उपयोगी होने वाला है। तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को बताएं। धन्यवाद।